शीला की बेटी आरूशी का रिष्टा तै हो गया था लड़के वाले आरूशी को देख कर जा चुके थे लड़के की बेहन ने अभी तक आरूशी को नहीं देखा था क्योंकि वो अपने पती के साथ केरल में रहती थी और उसके पती को छुट्टिया नहीं मिली इसी कारण सगाई का फंक्शन अब हो रहा था सगाई से दो दिन पहले वे दोनों आरूशी को मिलने आ रहे थे अरे फोन छोड़कर मेरी बात सुन लो हाँ हाँ बोलो अरे वो आशा का फोन था प्रशान्त का फोन आये था आरूशी की ननद और नंदोई उसे मिलने आ रहे हैं वो ननद उसके लिए कोई उपहार लाई है केरल से तो उसका मन है कि वो सगाई के फंक्शन से पहले एक बार आरूशी से मिलने पहले कभी मिली नहीं न तो वो शाम को आ रहे हैं आशा क्या कह रही थी ममी वो मुझे देवी का भावी के साथ उस ब्यूटी पार्लर तक जाना था जहाँ उनका ब्राइडल मेकप हुआ था बहुत अच्छा था उनका मेकप मैं सोच रही थी सगाई के फंक्शन के लिए मैं वहीं से रेडी हो जाओ तो भावी की तो जान पैचाने वो पैसे ठीक लगवालेंगी इसलिए फिर मैंने बुआ जी से कहा कि वो देवी का भावी के साथ आ जाए पापा बुआ जी कितनी देर में बोल रही हैं आ जाएंगी तभी आशोर देविका आ जाते हैं नमस्ते भाभी नमस्ते मामी जी नमस्ते मामा जी नमस्ते नमस्ते अच्छा हुआ भाभी आप आ गए मैं बस रेडी हो जो फिर हम दोनों चलते तब तक आप कुछ खा पी लो बेटा शाम को तेरे ननद नंदोई ने भी आना है फिर देर मत कर देना बात करके जल्दी लोट आना अच्छा देविका के वही ननद नंदोई जो केरल रहते हैं हाँ वही बहु तुम भी तो केरल की हो ना जी मामी जी ममी पापा केरल में रहते थे मैं तो दिली में ही पैदा हुई थी शुरू से दिली में ही रहें मैं और भाया अभी तो दादाजी दादी जी वही रहते हैं तो कभी-कभी जाना होता है अच्छा, फिर तो भावी उनकी लैंगविज समझ जाएंगी क्योंकि जीजू भी तो साउथ हिंडियन है जीजू को तो बिल्कुल भी हिंदी ठीक से नहीं आती फ्रशान बता रहे थे कि वो तो हमेशे अपने घर में तमिल में ही बात करते हैं बस दीदी के साथ हिंदी में बात करते हैं मैं चाय बनाती हूँ फिर तुम लोग टाइम से हो आना कभी वो लोग आना जाएं जब तक ये दोनों बाजार होकर आ रहे हैं मुझे बता देना क्या बनाना है मैं साथ में बन वालूंगी देवी का आरूशी के साथ ब्यूटी पार्लर बात करने के लिए चली जाती है वहीं आरूशी के मोबाईल पर प्रशांत का फोन आ जाता है हाँ प्रशांत बोलो हाँ हाँ ओकी हाँ वो मैंने बताया था ने देवी का भाबी आई है तो उनके साथ पार्लर में बात करने आई थी ठीक है, मैं देखती हूँ क्या हो आरुशी, तुम कुछ परिशान हो गई प्रशान जी क्या कह रहे थे वो डिनर के लिए आ रहे है न दीदी जीजु मम्मी जी पापा जी भी साथ होंगे जीजु को लेमन राइस खाने की आदत है तो प्रशान्त का मन था कि हम जीजु के लिए डिनर में लेमन राइस बनाएं क्योंकि जीजु को घर के बने लेमन राइस बहुत पसंद है पर अच्छा नहीं लगेगा प्रशान्त की दीदी हमारे घर होंगी और वो खुद रसोई में लेमन राइस बनाएं हम में से तो किसी को भी लेमन राइस बनाने नहीं आते आरुशी तुम्हारे सामने तुम्हारी साउथ इंजिन भाबी खड़ी है तो तुम चिंता क्यों करती हो अखेर मैं भी तो साउति इंडियन हूँ आपको तो बहुत अच्छे से लेमन राइस बनाना आता होगा पिर तो भाबी हमें जलदी घर चलना चाहिए ताकि आप लेमन राइस बनाने की तैयारी कर सको सामान भी तो लेना होगा क्या क्या चाहिए होता एक बार बता दो हम लेते हुए चल लेंगे देवी का और आरुशी रास्ते से लेमन राइस बनाने के लिए जो भी सामगरी की जरुरत होती है वो लेकर घर पहुँचती है अरे ये मुफली, उड़त डाल, निम्बू, करी पता ये सब किसलिए लेमन राइस के लिए ममी, प्रशान जी के जीजू को लेमन राइस की आदत है और हमने तो लेमन राइस कभी बनाए ही नहीं, फर मैं बहुत लखी हूँ कि मेरी भाबी साउथ इंडियान है देवी का भाबी लेमन राइस बना देंगी इसलिए हम सामान लेते हुए आए है हाँ, देवी का बहुत स्वादिश लेमन राइस बनाती है घर पर भी हमने खाए है, बहुत बढ़ियां लगते हैं खाने में चिंता मत करो, देवी का सब संभाल लेगी शाम के समय आरुशी के साथ ससूर और ननदन्दोई डिनर पर आ जाते हैं देवी का ने बहुत ही बढ़ियां लेमन राइस बनाये थे प्रशान के जीजू लेमन राइस की बहुत तारीफ करते हैं अरुशी, तुम्हारी भाबी ने लेमन राइस बहुत स्वाद बनाये हैं तेंक यू दीदी, देवी का भाबी साथ इंडियन फैमिली से ही आई है तो उन्हें बहुत अच्छी तरह से ये सा बाता है मैं टेस्ट से ही पैचान गया था कि इन्होंने चो लेमन राइस बनाया है हमारे केलरा में ऐसे बनता है तब ही सुआत बिलकुल वैसा ही है तेंक यू, तेंक यू जीजू, तेंक यू दीदी जब भी दामाजी दिली आते हैं तो मंजू ही लेमन राइस बनाती है हम लोग भी इसकी शादी के बाद ही लेमन राइस बनाने लगे है हाँ, शादी के बाद जब साउथ इंडियन फैमिली में गई तो बहुत कुछ सीखा वहां से बनाना फिर यहां ममी भी बनाने लगे क्योंकि इनको तो साउथ इंडियन खाने की यादत थी आरुशी के ससुराल वाले डिनर की बहुत तारीफ करते हैं देविका की वज़े से सब कुछ बहुत अच्छे से हो गया उस दिन देविका के हातों के बने लिमन राइस सभी निखाए सब को लिमन राइस इतने पसंद आए कि सब देविका की तारीफ करने लगे अरे वो देखो मानव भाईया आ गए मानव भाईया यह तो वही है न जो बड़ा आदमी बनने शहर गए थे कैसाल पहले अरे मानो भाई तुम तो सहर बड़े आत्मी बनने गए थे ना फिर आपका ये हाल अभी ये सब वक्त नहीं है भाई कुछ भी बताने का हम सहर से 300 किलोमेटर पैदल चल कर आए हैं और हम सब कई दिनों से भूखे हैं अगर हो सके तो हमें रासन पानी कुछ दिन के लिए उधार दे दो भाईया तुम अपने घर जाओ और आराम करो मानो भाई और रही खाने की बात तो मैं गाउं के मुखिया को बोल देता हूँ वो कुछ दिनों का रासन पानी तुम्हारे घर भिजवा देंगे आपका बहुत बहुत शुक्रिया की सोड भाई मुख्यों उनके घर एक महीने का राशन पानी भिजवा देता है सुन्य जी आखिर कब तक हम इन गाउं वालों से छुपा कर रखेंगे की हम शेहर से भाग कर क्यों आए है तो हम इन गाउं वालों से क्या कहते कि सहर में रहकर हम पर इतना करजा हो गया और वो चुकाना पानी के वज़ह से हम गाउं वापस आए है फिर तो ये हमें जो राशन पानी मिला है वो भी नहीं मिलता ये तो आप ठीक कह रहे हैं जी देखो रमा जो किस्मत में लिखा है उसे कोई नहीं टाल सकता चलो आप सो जाओ राद बहुत हो गई है मैं कल ही मुख्या से मिलकर काम की कोई बात करता हूँ अगली दिन मानव मुख्या से मिलता है और अपने बेरोज़कार होने की समस्या बताता है देखो मानव, तुम इस गाउं के बेटे हो और अब तुम इसी गाउं में रहकर अपना कोई काम शुरू करो आपने बिल्कुल सही कहा मुख्याजी वैसे मैं सहर में सारा दिन आटो रिक्सा चलाता था और साम को रमा और मैं पानीपुरी का ठेला लगाते थे तो मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना मैं इस गाउं में भी पानीपुरी बना कर बेजू हाँ हाँ ये तो बहुत ही अच्छा खयाल है वैसे भी अपने गाउं में एक भी पानीपुरी वाला नहीं है अपना खेत गिर्वी रखकर मानव और रमा ने पानीपुरी का ठेला खोल लिया वो ठेला लगाकर बैठे थे तभी वहाँ उसका बचपन का दोस्त विनोद आ गया जो कि एक गाउं से दूसरे गाउं तक और चलाता था अरे भाँ आज मेरा दोस्त नए काम के सुरुआत कर रहा है लेकिन तेरे चेहरे पर इतनी उदासी क्यों है क्या बताओ यार ठेला लगाए पूरे दो घंटे हो गए लेकिन अभी भी एक भी बोनी नहीं हुई अच्छा बता कितने की प्लेट दे रहा है तू इन गोलगपों की भया दस रुपे के पांच गोलगपे हैं बस अच्छा भवी फिर तो मेरे लिए एक प्लेट लगा दीजिए मानव उसको गोलगपे बना कर खिलाने लगा उनको चकते ही विलोध ने कहा अरे वाब ये तो सचमुच किसी अमरित समान है कुछी दिनों में उनका पानीपुरी का काम बहुत अच्छे से चलने लगता है एक दिन मुख्याजी उसके ठेले पर आते हैं मानव मैं तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ जी कही है मुख्याजी मानव तुम्हारी पानीपुरी आसपास के गाउं में भी बहुत प्रसिद्ध है मैं चाहता हूँ कि तुम धेर सारी पानीपुरी बनाओ और गाउं के और आसपास के गाउंवालों को भी ये पानीपुरी खिलाओ और आने वाले चुनाओं में मेरे नाम का प्रचार करो क्यों नहीं मुख्याजी आपने मेरी मदद उस वक्त की थी जब मैं खाली हाथ इस गाउं से लोटा था तो भला मैं आपको इनकार कैसे कर सकता हूँ मैं आपकी मदद जरूर करूँगा बहुत बहुत धन्यवाद मानाओ बेटा अच्छा आप मैं चलता हूँ है अपने हाथों कर दी जी लेकिन अब हम इतनी सारी पानी पूरी बनाएंगे कैसे हमारी पास सामान के लिए तने पैसे कहां से आएंगे अब हमें अपने गिर्वी रखे खेत को बेचना होगा ये आप कैसी बाते कर रहे हैं जी अगर अच्छी कमाई हो गई तो फिर हम उस कमाई से नया खेत ले लेंगे लेकिन मैंने मुख्या को जुबान दी है और अम मैं अपनी बात से पीछे नहीं आट सकता और इस तरह मानव ने अपनी जमीन भी बेच दी क्या बकवास कर रहे हो मानव आखिर हमारे बीच पैसो की बात कहा हुई थी मजाक मत कीजिये मुख्या जी मैंने अपना खेत भी बेच दिया है ऐसे तुम्हें बरबाद हो जाऊंगा चुब चाब जाता है या धक्के मार कर निकालू यहां से दुखी होकर मानव घर पहुँचता है और रमा को सारी बात बताता है अब तो हम लोग भूखे मर जाएंगे जी जो बचा कुचा था वो भी हमने बेच दिया मानव और मुख्या के जगडे का पता सारे गाउं में लग जाता है और अब कोई भी मानव के ठेले पर पानी पुरी खाने नहीं आता एक रोज विनोद मानव के घर आता है और कहता है मानव मैं कुछ दिनों के लिए किसी काम से सहर जा रहा हूं तब तक मैं अपना ये आटो रिक्सा यहीं छोड़ का जा रहा है इस गावों में एकलोते तुम ही हो जो आटो चला ना जानते हो जब तक मैं वापस नहीं आ जाता तुम इसे अपने ही पास रखो अगर तुम्हें कोई परिसानी ना हो तो क्या मैं कुछ दिनों के लिए तुम्हारे इस आटो का इस्तिमाल कर सकता हूं भया अहां क्यों नहीं अरे ये भी कोई पूछने की बात है इतना कहकर विनोध वहां से चला जाता है सुनिये जी मुख्या जी ने जो धेर सारी पानीपुरी बनवाई थी क्यों ना हम उन पानीपुरीों को आटो में ले जाकर आसपास के गाउं में बेचे मानव रमा के साथ मिलकर गाउं गाउं घूमकर अपनी बनाई हुई पानीपुरी बेचने लगा देखते ही देखते वो दोनों आटो रिक्षा पानीपुरी वाले नाम से फेमस हो गए आज मैं बहुत खुस हूँ कुछ दिन बाद विनोध एक नया आटो लेकर गाउं पहुचा अरे वा विनोध नया आटो लेकिन तेरे पास तो पहले से ही आटो है ना फिर ये किस लिए अरे वो आटो अब पुराना हो चुका है यार और मैं उसे बेचने की भी सोच रहा हूँ मैं अब एक गाउं से दूसरे गाउं की सवारिया चोड़ने की बजाए गाउं से सहर तक की सवारियों को चोड़ूँगा अगर आप बुरा ना मानो विनोध भाई तो क्या आप ये आटो हमें बेच सकते हो अरे ये भी कोई पूछने की बात है आज से ये आटो आपका हुआ है तेरी बड़ी महरबानी मेरे दोस्त ये ले ये तेरे आटो रिक्सा के पैसे पकड़ रमा और मानव तो आटो पाकर बहुत खुश्च थे अब वो दोनों सारा दिन एक गाउं से दूसरे गाउं खुम खुम कर पानी पुरी बेचा करते थे और लोग बड़ी आस लगा कर उनकी पानी पुरी के इंतजार में बैठा करते थे उनका व्यापार अब बहुत अच्छा चलने लगा और उन्हें अच्छी आमदनी होने लगी